प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
पाँच अक्टूबर शनिवार। पहला पाठ योब का ग्रंथ अध्याय बयालीस वचन संख्याएँ एक से तीन, पाँच, छः, बारह से सत्रह तक। योब ने प्रभु को यह उत्तर दिया, मैं जानता हूँ कि तू सर्वशक्तिमान है और अपनी सब योजनाएँ पूरी कर सकता है। मैंने ऐसी बातों की चर्चा चलाई जिन्हें मैं नहीं समझता। मैं ऐसे चमत्कारों के विषय में बोला जो मेरी बुद्धि से परे हैं। मैंने दूसरों से तेरी चर्चा सुनी थी, अब मैंने तुझसे अपनी आँखों से देखा है। इसलिए मैं धूल और राख में बैठकर रोते हुए पश्चाताप कर रहा हूँ। प्रभु ने योब के पहले दिनों की अपेक्षा उसके पिछले दिनों को अधिक आशीर्वाद दिया। उसके पास चौदह हजार भेड़ें, छह हजार ऊँट, बैलों की एक हजार जोड़ियाँ और एक हजार गधियाँ थीं। उसके चौदह पुत्र उत्पन्न हुए और तीन पुत्रियाँ। उसने पहली का नाम यमीमा, दूसरी का कसिया और तीसरी का केरेनहप्पुक। देश भर में ऐसी स्त्रियाँ नहीं मिली जो योब के पुत्रों के समान सुंदर हो। योब ने उन्हें उनके भाइयों के साथ विरासत का भाग दिया। इसके बाद योब 140 बरस जीवित रहा। अपने पुत्र पौत्रों की चार पीढ़ियाँ देख सका और बहुत बड़ी उम्र में चल बसा।
यह प्रभु की वाणी है।
संत लुकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 10 पद संख्या 17 से 24 तक। बहत्तर शिष्य सानंद लौटे और बोले, हे प्रभु, आपके नाम के कारण अवधूत भी हमारे अधीन है। यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, मैंने शैतान को बिजली की तरह स्वर्ग से गिरते देखा। मैंने तुम्हें सांपों, बिच्छुओं और वैर की सारी शक्तियों को कुचलने का सामर्थ्य दिया है। कुछ भी तुम्हें हानि नहीं पहुंचा सकेगा। लेकिन इसलिए आनंदित ना हो कि अवधूत तुम्हारे अधीन है, बल्कि इसलिए आनंदित हो कि तुम्हारे नाम स्वर्ग में लिखे हुए हैं। उसी घड़ी यीशु पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होकर आनंद के आवेश में कहा, ये पिता, ये स्वर्ग पृथ्वी के प्रभु, मैं तेरी स्तुति करता हूँ, क्योंकि तूने इन सब बातों को ज्ञानियों और समझदारों से छिपाकर निरे बच्चों के लिए प्रकट किया है। हाँ पिता, यदि तुझे अच्छा लगा, मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौंपा है। पिता को छोड़कर ये कोई भी नहीं जानता कि पुत्र कौन है, और पुत्र को छोड़कर यह कोई भी नहीं जानता कि पिता कौन है। केवल वही जानता है जिसके लिए पुत्र उसे प्रकट करने की कृपा करे। तब उन्होंने अपने शिष्यों की ओर मुड़कर एकांत में उनसे कहा, धन्य हैं वे आंखें जो ये सब देखती हैं जिसे तुम देखते हो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, तुम जो बातें देख रहे हो उन्हें कितने ही नबी और राजा देखना चाहते थे, परंतु उन्होंने उनको देखा ही नहीं, और जो बातें तुम सुन रहे हो वे उनको सुनना चाहते थे, परंतु उनको सुना नहीं। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रीस्त प्रभु की जय। प्यारे भाई और बहनों, आज पवित्र कलीसिया संत मरिया फौस्तीना कोल्वस्का का त्योहार मनाती है। आजकल करुणामाला इत्यादि प्रचलित है और ये सब इस संत के जीवन से शुरू हुआ था। इनका जन्म 25 अगस्त 1905 में पोलैंड में हुआ था और उनकी मृत्यु तैंतीस साल की उम्र में आज के दिन 5 अक्टूबर 1938 में हुआ। ये 20 साल की उम्र में कॉन्वेंट में भर्ती हुई, एडमिशन लिया था और नवशेत के बाद उनका प्रवचन भी हुआ। 10 साल वे सिस्टर के रूप में सेवा करती थी, परंतु उनको प्रभु का दर्शन होता रहता था। जो करुणामय ईश्वर का, प्रभु का जो पिक्चर आजकल प्रचलित है, इस संत को प्रभु ने उस रूप में दर्शन दिया था। और प्रभु की यो जो मर्सी, ईश्वर का जो दया करुणा, उसको प्रज्वलित करने के लिए संत को बताया गया और इसके माध्यम से ये, ये भक्ति धीरे धीरे पूरे विश्व में फैलने लगा। इस संत के मृत्यु के तुरंत बाद विश्व महायुद्ध हुआ था, दूसरा विश्व महायुद्ध। इस कारण ये इस बातें उतना उस समय प्रचलित नहीं थी, बाद में ये सब प्रचलित होने लगे। और हम जानते हैं कि संत पिता जॉन पॉल द्वितीय ने उनको धन्य के रूप में घोषित किया था उन्नीस सौ तिरानबे में और 2000 में उनको संत के रूप में घोषित किया। और आज हम इस संत का त्यौहार मनाते हैं और हम धन्यवाद देते हैं ईश्वर के जो करुणा का भाव और उसको मतलब समझने के लिए हमें अवसर मिला है। बहुत लोग करुणा माला 3 बजे जपते हैं, आप प्रार्थना में भाग लेते हैं। आश्रम की तरफ से भी जो करुणा माला का जो बिंदी है 3 बजे प्रसारित करते हैं। भक्ति से हम इसमें भाग लेते हैं और कई प्रकार के कृपा और आशीष प्राप्त करते हैं। आज के प्रथम पाठ हम अय्यूब के ग्रंथ से सुनते हैं। ये अय्यूब के जीवनी के बारे में हम जानते हैं। आज का पाठ आखिरी पाठ है इस ग्रंथ से। अय्यूब एक धर्मी व्यक्ति था और उनके जीवन में इतनी विपत्ति आई क्योंकि ईश्वर ने शैतान को यह अधिकार दिया कि अय्यूब का टेस्ट करने, परीक्षा लेने के लिए। और ये परीक्षा इतना क्रूर भाव ले लिया और अय्यूब को जिंदगी में इतनी बड़ी बर्बादी आई, परंतु सुनने वाला कोई नहीं। हमारे जीवन में ऐसा होता है। आखिर में ईश्वर ने उनको समझाया कि ईश्वर के विधान में जो कुछ हमारे जीवन में होता है हमें उससे विश्वास के साथ सामना करना है। जो कुछ हमारे ज़िंदगी में होगा और ये सब का असली अर्थ हमें समझना चाहिए। इतिहास नबी अध्याय पचपन पद संख्या आठ और नौ में इतिहास कहते हैं, प्रभु ये कहता है, तुम लोगों के विचार मेरे विचार नहीं हैं और मेरे मार्ग तुम लोगों के मार्ग नहीं हैं। जिस तरह आकाश पृथ्वी के ऊपर बहुत ऊंचा है, उसी तरह मेरे मार्ग तुम्हारे मार्ग से और मेरा विचार तुम्हारे विचार से ऊंचे हैं। ईश्वर की योजना हमारे समझ के परे है। नहीं तो ईश्वर अपने पुत्र को संसार में भेज वह क्रूस में मरने को देगा। यीशु का क्रूस हमारे समझ में नहीं है, समझ में का अधिकार में नहीं आता। क्यों ये ईश्वर हमारे लिए क्रूस पर मरे? और भी अपमानित होकर इतना कुष्ठ, इतना निष्ठुर, इतना कठोर, इतना दारुणमय मृत्यु का सामना करना ईश्वर का प्रेम दिखाने के लिए, ये हमारे समझ की बात नहीं है। इसी तरह जोब अभी ईश्वर के सामने नतमस्तक होकर कहता है, मैंने प्रभु तेरे सामने बहुत ऐसे ऐसे चर्चा चलाई जो मेरे न समझ का प्रमाण है। ये प्रभु तेरी योजना समझने में मैं असमर्थ था और मेरी सीमा होती है, मेरी बुद्धि की सीमा होती है, इंसान की बुद्धि की सीमा होती है और हमारा ज्ञान सीमित रहते हैं। हम ज्ञान में बढ़ते रहते हैं परंतु हम हम उतना ज़्यादा नहीं जा सकते हैं, हमारी बहुत सीमाएं हैं। हे प्रभु मैं तेरे सामने कुछ भी नहीं, जो बोलते हैं कि प्रभु मैं धूल और राख हूँ और मैं पश्चाताप करता हूँ, मैंने जो कुछ उल्टा पुल्टा बोला था इस सब के लिए मैं पश्चाताप करता हूँ। शैतान के साथ जो प्रतियोगिता था वो समाप्त हो गया। एक कॉस्मिक जो स्ट्रगल है, बुराई के साथ वो लड़ाई ये समाप्त हो गया, बुराई पर जीत हो गई और अभी बुराई का असर नहीं रह गया। हम जानते हैं कि हमारे जीवन में इस तरह की कठिनाइयाँ आती हैं, हमको मालूम नहीं क्यों हमारे जीवन में ये सब आता है। रोमियो का नाम पौलुस का पत्र अध्याय आठ पद संख्या अट्ठाईस में पौलुस लिखते हैं, हम जानते हैं कि जो लोग ईश्वर को प्यार करते हैं और उनके विधान के अनुसार बुलाए गए हैं, ईश्वर उनके कल्याण के लिए सब बातों में उनकी सहायता करता है। ईश्वर को प्यार करने वाला, ईश्वर का अनुग्रह का पात्र बने लोग, उनके जीवन में जो कुछ होता है आखिरी में उनकी भलाई के लिए ही होता है। हमारे हर एक व्यक्ति का शायद ये अनुभव हुआ, मेरे जीवन में भी मैं ऐसा अनुभव किया है जो हम सोचते हैं कि यो हमारे साथ इतना न्याय नहीं हुआ, परंतु प्रभु जो कुछ हमारे साथ हुआ है वो सबसे अच्छा परिणाम लाते हैं। ये ईश्वर की योजना है। जो भी ये समझ लिया कि ये ईश्वर के योजना को जो स्वीकार करते हैं और ईश्वर को इस सब कठिनाइयों में भी देखते हैं। और ऐसे व्यक्तियों के जीवन में यो गुड फ्राइडे का क्रूस है वो पुनरुत्थान की महिमा का हिस्सा बन जाता है। हमारे जीवन में भी गुड फ्राइडे आते हैं। यीशु को जो मृत्यु हुआ था गुड फ्राइडे के दिन क्रूस पर उनकी मृत्यु, वो मृत्यु के द्वारा ही वो महिमा में प्रवेश किया था ईस्टर का पुनरुत्थान का उस दिन। एक ही महिमा है क्रूस की और दुख की एक महिमा का हिस्सा है। आज का पाठ हमें सिखाते हैं कि उसका सात पुत्र उत्पन्न हुए और तीन पुत्रियां। अब पुत्रियों का नाम दिया है, पुत्रों का नाम नहीं दिया है। ये पुत्रियों का पहली का नाम है यमामा, इसका अर्थ है पंडुक, कबूतर। और दूसरा का नाम है कसिया, इसका अर्थ है दालचीनी जो रसधार है। और तीसरा का नाम है कर्णपुख, इसका अर्थ है काजल की पेटी, डिब्बी। माने ये लोग उनका आंखों का ये सौंदर्य दिखाने के लिए लिखा है। हमारी भाषा में हम लोग बोलेंगे मृग नयना, और जिन या साउथ में मीनाक्षी, जिनका अच्छी मीन का अच्छी जैसा है। ये सब सौंदर्य का ये विवरण है। ये विशेष सुंदरी जैसा तीन लड़कियां उनको मिला और उसने अपने पुत्रियों को अपनी संपत्ति का हिस्सा दे दिया। जैसे पुराने जमाने में ऐसा नहीं था, केवल पुत्रों को हिस्सा दिया जाता था, परंतु अय्यूब ने अपने बच्चों को ये हिस्सा दे दिया। इतना ही नहीं, जो 140 साल तक रहे, जिंदा रहे। इसका अर्थ है कि वो जैसे पुराने जमाने में जो पेट्रियार्स रहते थे उनका बड़ी लंबी उम्र थे, ऐसा बाइबल में हम पढ़ते हैं। जोब भी उन पेट्रियार्क के स्तर पर आ गया है और इसलिए उनको एक, एक सौ चालीस साल का जीवन मिला और उनके पुत्र पौत्रों की चार पीढ़ियां उन्होंने देखा और इस बड़ी उम्र में उनका देहांत हुआ था, जिसके बारे में हम उत्पत्ति ग्रंथ अध्याय 36 पद संख्या 33 में पढ़ते हैं। हम धन्यवाद देते हैं जोब के इस कहानी के लिए। सच में ये कहानी है, मैं नहीं समझता वो ऐतिहासिक है, परंतु इस कहानी के द्वारा आओ ग्रंथकार हमें समझाने की कोशिश करते हैं कि हमारी ज़िंदगी में जो कुछ होगा इसका परिणाम अच्छा होगा यदि हम विश्वास के साथ उसका सामना करते हैं और ईश्वर की योजना के अनुसार हमारी ज़िंदगी को मोड़े। ईश्वर की योजना यदि हमें क्रूस पर मरना है, परंतु पुनरुत्थान जरूर होगा। हम विश्वास, ये विश्वास के साथ जो के पाठ को, इस ग्रंथ को पढ़े।
आज का सुसमाचार उस संदर्भ का है, यीशु अपने शिष्यों को दो दो करके भेजे थे गांव-गांव में सुसमाचार की घोषणा करने के लिए। अभी शिष्य वापस आते हैं और वापस खुशी से आते हैं। आप प्रभु के सामने आकर कह देते, प्रभु आपके नाम के कारण अवधूत भी हमारे अधीन हो गए। शैतान को हम निकल जा बोलने पर निकल जाता है। चंगाई करने का और लोगों को हर प्रकार की बुराई से छुटकारा देने का अधिकार यीशु ने उस शिष्यों को दिया था और वे सफल हो गए थे, इसीलिए बहुत खुशी से आकर कहते हैं। तब यीशु ने उनसे कहा, मैंने शैतान को बिजली की तरह स्वर्ग से गिरते हुए देखा है और मैंने तुम्हें ये अधिकार दिया है, वो बुराई के शक्त-, शक्तियों पर अधिकार है। यदि भी आज के ग्रंथ में लिखा है, मैंने तुम्हें सांपों, बिच्छुओं, वैरी के सारी शक्तियों को कुचलने का सामर्थ्य दिया। इसका अर्थ ये नहीं कि सांप को पकड़ो और, आ, बिच्छुओं को पकड़ना, ये नहीं है। शैतानी शक्तियों पर चाहे कितना भी दुष्ट हो, कितना भी विषैला हो, ऐसे बुराई की शक्तियों पर अधिकार दिया है। इसका उसी तरह के इसका अर्थ को समझना है, नहीं तो ये सोचे कि प्रभु ने हमें अधिकार दिया, सांप को पकड़ ले या बिच्छू को पकड़ ले, कोई हानि नहीं होगा। बिच्छू और सांप जैसे बुर-, बुराई की शक्तियों पर ईश्वर का अधिकार शिष्यों को दिया गया है, तुम्हें कोई हानि नहीं पहुं-, पहुंचेगा। हमारे जिंदगी में कुछ भी कठिनाई हो, परंतु उसका सामना करने के लिए हमें प्रभु से जुड़े रहना पड़ता है। जैसे आज के प्रथम पाठ में जोब के बारे में हमने सुना है, जब यदि भी जोब को ये सब पूरा जानकारी नहीं था, परंतु ये ईमानदार रहा प्रभु के प्रति। पौलुस रोमी के नाम अपना पत्र अध्याय आठ पाई-, पद संख्या पैंतीस में लिखते हैं, कौन हमको मसीह के प्रेम से वंचित कर सकता है? क्या विपत्ति या संकट, क्या अत्याचार, मृत-, भूख, नग्नता, जोखिम या तलवार? कुछ भी हमें प्रभु के प्रेम से वंचित नहीं कर सकता। यदि हमारा नाम स्वर्ग में लिखे गए हैं, यदि हम प्रभु से जुड़े हैं, यदि हम असली दाखलता के अस-, असली डालियाँ हैं, तो हमारे जीवन में किसी प्रकार की ये प्रभु से अलग होने का अवसर नहीं होगा। कहते हैं इस सब बातों पर हम उन्हीं के द्वारा सहज ही विजय प्राप्त करते हैं जिन्होंने हमें प्यार किया है। पौलुस कहते हैं हमें कुछ भी संसार में कुछ भी इस ईश्वर के प्रेम से अलग नहीं कर सकते। हर एक शिष्य का ये अनुभव होना चाहिए, चाहे कुछ भी हो हम प्रभु से जुड़े रहेंगे, उनका प्यार में हम लगे रहेंगे। हमारी जिंदगी में कठिनाई हो, समस्या हो, बर्बादी हो, प्रभु फिर भी हम प्रभु का प्रेम का अनुभव करते रहेंगे। पौलुस कहते हैं, मुझे दृढ़ विश्वास है, ना तो मरण या जीवन या स्वर्गदूत या नरकदूत, ना वर्तमान ना भविष्य, ना आकाश ना पाताल की कोई भी शक्ति, ना समस्त सृष्टि में कोई या कुछ भी हमें ईश्वर के उस प्रेम से वंचित कर सकता है जो हमें हमारे प्रभु यीशु मसीह द्वारा मिला है। यही एक विश्वासी का प्रमाण है, ईश्वर से जुड़े रहना, कुछ भी हो जिंदगी में, परंतु मेरा पिता और मेरा प्रभु मेरे साथ है। चाहे अंधेरी घाटी होकर जाना पड़े, मुझे किसी अनिष्ट की शंका नहीं। ये आज का पाठ हमें सिखाते हैं। इसके आगे प्रभु कहते हैं, प्रभु यीशु अपने शिष्यों को देखकर कहते हैं, पिता को धन्यवाद देते हैं और कहते हैं, पिता स्वर्ग और पृथ्वी के प्रभु, मैं तेरी स्तुति करता हूँ। प्रभु यीशु के प्रार्थना जो हृदय की गहराई से आती है, हमें बहुत कुछ ऐसे ऐसे संदर्भों में यीशु की प्रार्थना प्रभु के मुख में निकले प्रार्थना मिलते हैं बाइबल में। उनमें से एक यही है, पिता को धन्यवाद देते, स्तुति करते हैं, क्योंकि कहते पिता, क्योंकि तूने सब बातों को ज्ञानियों और समझदारों से छिपाकर मेरे बच्चों को पर प्रकट किया है। जो दुनिया के सामने कुछ भी नहीं है, ऐसे ये मछुआ, ये नाकेदार, ऐसे लोगों को ये ईश्वर के शिष्य बनने का, प्रभु का शिष्य बनने का अवसर दिया और ईश्वर के बातों को समझने का अवसर दिया, इसलिए धन्यवाद देते हैं। संत अपनी जिंदगी को ईश्वर के लिए समर्पित कर देते हैं और सब कुछ ईश्वर के प्रेम के कारण खो देने के लिए तैयार हो जाते हैं। हम इस कारण इनका अनुभव रहता है, गहराई से ईश्वर से जुड़े रहने का अनुभव, और ये उनको ईश्वर के प्यार में लगे रहने के लिए और संसार के हर चीज को गवा देने के लिए उनको उत्साहित करते हैं, प्रेरित करते हैं। इसलिए प्रभु यीशु कहते हैं, पिता मैं तुझे धन्यवाद देता हूँ क्योंकि तूने ये सब बातें मेरे बच्चों को प्रकट किया है। माँ मरियम ने भी ये कहा था अपने जो मैग्निफिकात है प्रभु की स्तुति करने में, लूकास का सुसमाचार अध्याय एक पद संख्या इक्यावन और आगे कहते, उसने अपने बाहुबल प्रदर्शित किया, उसने घमंडियों को तितर बितर कर दिया, उसने शक्तिशालियों को उनके आसनों से गिरा दिया और दीनों को मकान बना दिया। उसने दरिद्रों को संपन्न किया और धर्मियों को खाली हाथ लौटा दिया।
ये ईश्वर की योजना है। जहाँ हम लोग नम्र रहते हैं ईश्वर के सामने, वहाँ पर कृपा प्राप्त होती है। यीशु ने ये बात आज अपने शिष्यों को बताया और प्रभु ने आगे बताते हैं कि जिन बातों को तुम देख रहे हो, शिष्यों से कहते हैं, ये सब बातें देखने के लिए राजा लोग उत्सुक थे, नबी लोग प्रतीक्षा करते थे और यहूदियों के पूर्वज उस दिन इस दिन की प्रतीक्षा करते थे, परंतु उन लोगों ने देखा नहीं। परंतु तुम्हें ये अवसर मिला है। जब यहूदियों के साथ बात करते थे उस समय यीशु ने कहा था, यूहन्ना का सुसमाचार आ-, आठ में पढ़ते हैं, यीशु ने कहा इब्राहिम भी ये बात देखना चाहते थे और उन्होंने देखा और खुश हो गया। नबियों को ऐसा अवसर दिया गया कि वो आने वाले बातों को अपने दिव्य दर्शन में देख सके। यीशु के नाम में शक्ति है। यीशु के नाम पर अवधूतों को निकाल सकते हैं। ईश्वर ने उन्हें महान बनाया और उनको ये वो नाम प्रदान किया जो सब नामों में श्रेष्ठ है, जिससे यीशु का नाम सुनकर आकाश, पृथ्वी, अधोलोक के सब निवासी घुटने टेके और पिता की महिमा के लिए सब लोग ये स्वीकार करें कि यीशु मसीह प्रभु है। यीशु के नाम में शक्ति है। उनके नाम पर पेतरुस ने कहा उस विकलांग व्यक्ति से उठ खड़े हो जाओ, वो उठ खड़े हो गए। यीशु के नाम पर मृतकों को प-, प-, पेतरुस ने जिलाया। आप पौलुस के कई चमत्कार हम पढ़ते हैं, ये सब यीशु के नाम पर होते हैं। आज भी यीशु के नाम पर चिन्ह और चमत्कार होते हैं। वो एक कृपा का अवसर है। यूहन्ना ने अपने दो शिष्यों को भेजा यीशु के पास पूछने के लिए, क्या आप आने वाला मसीह हैं? यीशु ने यूहन्ना से, यूहन्ना के शिष्यों से कहा, जाओ, तुमने जो सुना है देखा है उसे यूहन्ना को बता दो। अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, खोड़ी शुद्ध किए जाते हैं, बगरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाए जाते हैं, दरिद्रों को सुसमाचार सुनाया जाता है। और धन्य है वो जिसका विश्वास मुझ पर से नहीं उठता। जो शिष्यों ने ये सब देखा था, अपनी आँखों से देखा है, ईश्वर के राज का ये प्रमाण है। और आज भी ईश्वर का राज हमारे बीच है और ये चिन्ह चमत्कार यीशु के नाम पर होते रहते हैं। हम प्रभु को धन्यवाद देते हैं। आइए हम प्रार्थना करें। ये प्रभु, हम तुझे धन्यवाद देते हैं जो के जीवन के लिए उसने अपना विश्वास खोया नहीं। उनके जिंदगी में इतना बर्बादी आ गई और इतना उनको सहना पड़ा, सब कुछ खो गया, फिर भी वो प्रभु के प्रति विश्वस्त रह गए। और प्रभु ने उनको सब कुछ वापस कर दिया और वे धन्य हो गए। ये प्रभु, जब कठिनाई आते हैं तो हम लोग टूट जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं। विशेष करके अपनी ही लोग हमारे खिलाफ हो जाते हैं, बोलते हैं और हमको अलग कर देते हैं। ऐसे अवसरों पर हम इतना टूट जाते हैं। प्रभु, तेरी कृपा ही हमें तुझसे जोड़ सकते हैं। हम धन्यवाद देते हैं तेरी महान कृपा के लिए। ईश्वर ने हमें इतना प्रेम किया कि अपने पुत्र को संसार में भेजा। यीशु ने हमें ईश्वर का प्रेम दर्शाया है। आज हम लोग संत पौस्तीना का त्योहार मनाते हैं। वो पौस्तीना ने हमें फिर से दर्शाया कि ईश्वर की करुणा, प्रेम, दया, अनुकंपा कितना भार है। इस महान कृपा के लिए हम धन्यवाद देते हैं। आइए प्रभु, तुझसे जुड़े रहने के लिए और तेरी कृपा प्राप्त करने के लिए तू हमें योग्य बना, ये प्रार्थना हम करते हैं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।